आपको दिखाने वाला हूँ हल्दी के पत्ते यह जो पौधे हैं हल्दी का काफी बड़े हैं और इस पत्तों का सेवन अगर हम करते हैं तो यह रक्त विकार को दूर करता है अगर्णाब रक्त की जो असुद्धियां उसको दूर करता है कि आपको डिस्पेली भी हो रहा हुआ कि इसकी तासीर गर्म होती है और सर्दी जुका में कफ होता है तो पकादा इसका सेवन करें कम सेवन के अलावा भी देखा गया है कि जो जिनको कैंसर है या बलड सुगर है जिनको सुगर है या तो divisions सेवन को कि समय एंटी गाड़ स्थेक्षण अप्यूप अपयोग हो पत्ते सेडियर करते हैं या धर सब्च्याइज अगर काट लेता है तो इसके पत्तों का सेवन और लेप लगाना चाहिए उसमें विटामिन A भी होता है प्रोटीन, कार्भोहाइडर, और खनी इजदत आधी मात्र में पाए जाते हैं उसमें देखा गया है कि इसके पत्तों का जो पकाईता लेप लगाने से चेहरे में मुहा से ठीक हो जाते है जैसा कि मैं पत्ते को टोड़कर इसको हलका रगर रहा हूं तो इसकी जो खुसबू है वाकि हल्दी के समानी है काफी धीमी और अच्छी खुसबू है अगर इसका सेवन करने के अलावा भी इसका लेप लगा लेते हैं सरीर पर या चेहरे पर तो वकाईत आपको इस ऐसके प्सेट सेखता और डाने ही गया है और काफी अपकरें विह अधीयर की बात कर ले जैस के प्रकंद के लिखे नीचे प्रकंदत अब्सकी आपके घरिमाना उसका हebया यह जा करना उसके अफेली मेन एशची जाने करना हर यह इन Caitlin यहां ब्रूं का पर्त्त क इसके जड़ के बारे में पुरी तरह से बताया गया है कि हल्दी का क्या क्या उपयोग है और इसमें देखा गया है कि उरण सिल तेल पाय जाते हैं 5.8% में मर्कुरिन नामक टर्पेंट भी पाय जाता है इसमें हम देखा गया है कि यूटूब पर आरेडी जो हल्दी के संदर मेरा वीडियो बना हुआ है, iButton में जाकर आप देख सकते हैं, iButton में आप देखके healthy के कितने उप्योगिता है, इसको आप विस्ति जुरूप से देख सकते हैं, और यहाँ पर healthy के पत्तों की उप्योगिता को बताए गया है, कि तो अच्छा में निखार पाने के लिए हल्दी के पत्तों का सेवन करें और लेप जरूर लगाए तो काफी अच्छा रिजल्ट सामने आता है सुगरवालोगनी काफिर राम बाड़े इसका रस का सेवन जरूर करें धन्यवाद